हेलो गाइस, कैसे हो? I hope कि आप लोग अच्छे होंगे। और आ गई हूँ मैं फिर एक न्यू वीडियो के साथ। तो गाइस, आज मैं किसी के कमेंट्स का जवाब दूंगी। आज मैं अवेयरनेस की वीडियो में किसी क्रंचेस के लिए किसी ने एक क्वेश्चन किया है तो मैं उसका जवाब देना चाहती हूँ। मैं सभी के क्वेश्चन का जवाब ज़रूर देती हूँ। थोड़ा सा लेट हो गई हूँ, उसके लिए मैं सॉरी बोलती हूँ। और आप लोगों को तो पता है घर की जिम्मेवारियाँ मेरे ऊपर बहुत ज़्यादा है इस टाइम, क्योंकि हस्बैंड है नहीं यहाँ पे और मेरे बेटे के फिर दोबारा से प्री बोर्ड स्टार्ट हो गए हैं, सेकंड वाले हो गए हैं, क्योंकि फैब में इनके बोर्ड एग्ज़ाम हैं, तो इसीलिए फर्स्ट टर्म होने के बाद अब सेकंड जो प्री बोर्ड है वो फिर स्टार्ट हो गया है। तो अब इंग्लिश का था, इसकी वजह से मैं वीडियो भी नहीं बना पा रही थी। जब टाइम मिलेगा तो मैं अपनी वीडियो बनाऊंगी, क्योंकि घर की जिम्मेवारी भी है, पहले इनको भी देखना है यार। किसी ने मुझे क्वेश्चन किया है, आ, उनका नाम आ, पता नहीं क्या नाम है, ऋषि केस ऐसे कुछ करके है उनका कमेंट्स है। तो वो बोल रही है मेरे को कि अंजलि जी का चैनल फिर से ओपन हो गया है, यूट्यूब ने एक्टिवेट कर दिया है उनका चैनल। तो यस I know, मैं भी जानती हूँ उनका चैनल फिर से एक्टिवेट हो गया है। और फिर वो मैम लिख रही है कि आपकी मेहनत गई पानी में और तेल लेने, है ना, आपकी मेहनत गई पानी में तेल लेने, आप हमेशा ये करंचस का बुरा ही चाहती हो, तुम जैसे लोग ही आस्तीन का सांप हो। मतलब ये सब उसने लिखा है, मेरे लिए लिखा है। सबसे पहले आपको बोलती हूँ गाइस, कोई आ गया था, आप लोगों ने सुन लिया उनका क्वेश्चन क्या है, और हमें नहीं पता था कि हम आस्तीन के सांप हैं। तो मैम सबसे पहले मैं आपको बोलती हूँ, आस्तीन के सांप, ये आस्तीन के सांप आप ही हो, हम नहीं हैं, क्योंकि हमने वाईटी पे क्ले की अवेयरनेस को बताया है। क्ले क्रंच जो कर रहे हैं उनको अवेयरनेस के बारे में मैंने शो किया है कि मैं अवेयरनेस करती हूँ, मिट्टी के बारे में मैं बताती हूँ, नंबर एक। और आस्तीन के सांप तो आप हो ना, कभी अंजलि जी के पास जाते हो, कभी मेरे पास आ रहे हो, उसका क्वेश्चन पास करके उधर दे रहे हो, उसका क्वेश्चन पास करके उधर दे रहे हो, और आपने बड़े रिस्पेक्ट से लिखा है अंजलि जी, तो कहीं आप अंजलि तो नहीं हो, नंबर एक। नंबर दो, जो भी हो आप उनके सब्सक्राइबर हो, जो भी है उनकी केयर करने वाली जो भी हो आप, मैं ये बोलती हूँ बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद। ये आपने कहावत सुनी होगी ना, बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद। तो मैडम आप क्या जानो कि क्ले क्रंच अवेयरनेस क्या होती है।
ठीक है? जिन लड़कियों ने इनकी वीडियो देख के, अंजलि ने तो बहुत सारी क्रंचेस पैदा कर दी है, नो डाउट उसकी वीडियो देख के काफ़ी सारे क्रंचेस पैदा हो रहे हैं और उन्होंने बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म चला रही हैं मिट्टी खाने का, पहले भी चला रही थी और अब भी चला रही है और कितने सारे चैनल के साथ वो चला रही हैं, तो वो उनकी क्वालिटी है। वो कितनी लड़कियों को बर्बाद कर रही हैं अपनी वीडियो से और अपना घर में पैसे पे पैसे दबा दब कमा रही है गलत काम से, और हम कितनी लड़कियों को सुधार रहे हैं अवेयरनेस करके। और आपने क्या लिखा, आप और भी मैं बताऊंगी, तो मैं आपको यही बोलती हूँ, नंबर एक, आस्तीन के सांप तो आप ही हो, ठीक है। नंबर दो, बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद, तुम क्या जानो अवेयरनेस क्या चीज़ होती है, तुम तो खुद ही मिट्टी की साइको हो। मिट्टी की साइको वाले नहीं समझ सकते हमारी अवेयरनेस क्या है। हमारी अवेयरनेस वही समझ सकती है, वही लड़की समझ सकती है जो मिट्टी खाती थी और उसने खाना बंद कर दिया, उसको प्रॉब्लम हो गई हम लोगों की वीडियो देख देख के, उसको समझ में आ गया कि ये जो क्रंचेस है वो गलत कर रहे हैं हमारे साथ। वो मिट्टी के इतने गुण बता रहे हैं, जबकि मिट्टी में कोई टेस्ट नहीं होता, टेस्ट लेस है, कोई गुण नहीं है, लेकिन उसको आ, मिट्टी को पेस्ट के साथ ऐसे आ, खा के दिखाया जा रहा है जैसे कि हम दाल चावल चटनी सैलेड अचार पापड़ ले लेके खाते ना, थोड़ा स्वाद बनाने के लिए दाल चावल का। कई बार सॉरी कई बार दाल चावल खाने को मन नहीं करता तो ये सब चीज़ें हम ले लेते हैं ना, रायता वगैरह। ऐसे वो मिट्टी के साथ ये लोग क्रंचेस खा रहे हैं, हैं मिट्टी को स्लेट पेंसिल को रेड पेस्ट करके उसके साथ क्रंच कर रहे हैं, कभी ब्लैक पेस्ट के साथ कर रहे हैं, कभी किसी चीज़ में डिप करके खा रहे हैं। तो वो क्या जाने हमारी वीडियो का महत्व क्या है। हम जो वीडियो बनाते हैं, जो मर रही हैं लड़कियां जिनको आ, मिट्टी खाने से प्रॉब्लम होनी स्टार्ट हो गई है और जो छोड़ना चाहती है, जो हमारे से राय लेती है, वो हम जानते हैं ना हम किन के लिए काम कर रहे हैं। और मैं तो हर वीडियो में बोलती हूँ कि इनकी वीडियो में कितने व्यूज़ होते हैं, उन व्यूज़ में से अगर हमारी अवेयरनेस की वीडियो देख के दस लड़कियां या दो लड़कियां या चार लड़कियों ने भी अगर खाना छोड़ दिया या क्ले की जो बीमारियां हैं वो समझ गई और क्वांटिटी कम कर दी या स्वेलो ना करके क्रंच करके थूक दिया, तो हमने तो एक अपनी लाइफ में अच्छा ही काम किया है ना, किसी लड़की की जान बचाने की कोशिश तो की है ना मैंने। तो मैं तो आंख मिला के सबसे बात कर सकती हूँ ना, क्योंकि मैं अच्छा काम कर रही हूँ। मैं अपने रिलेटिव्स को बता सकती हूँ कि मैं वाईटी पे इस तरह की वीडियो बनाती हूँ। मिट्टी खाने वाले क्या बताएंगे वाईटी पे कि हम मिट्टी खाते हैं और मिट्टी खा खा के इतना अच्छा डिस्प्ले करते हैं कि जिससे लड़कियां खाना सीखे। ये नशेड़ी हैं मिट्टी के, हम नशेड़ी नहीं हैं, ठीक है। हम लोगों के घर बचाते हैं, ये लोगों के घर उजाड़ते हैं।
हम लड़कियों को बीमारियाँ लग जाएँगी, ये बताते हैं कि मिट्टी मत खाओ। ये लोग बताते हैं कि ये मिट्टी खाने से कुछ नहीं होता तो ये खाना सिखा रहे हैं। तो डिफरेंस देखिए हमारे बारे में और उनके बारे में। और मैंने तो नहीं बोला किसी को कि मेरी वीडियो देखो, नहीं देखो, और मैं तो बहुत धीरे धीरे कछुए की चाल चल रही हूँ। अगर मिट्टी की दो चार वीडियो इन्हीं की अगर लोग डाल देते हैं तो देखो उनके सब्सक्राइबर कैसे ग्रो हो जाते हैं। तो मैं तो कछुए की चाल चल रही हूँ। मैं तो मन में आया एक वीडियो बना दी अच्छा है मेरी वीडियो से आ, कुछ लोगों का भला हो जाए। और जो मेरे सब्सक्राइबर हैं इन्होंने क्यों मुझे लाइक किया क्यों इन्होंने पसंद किया? जो सब्सक्राइबर हैं कुछ तो उन्हें भी अच्छा लगा ना तो आप उनसे भी तो सीखो कि मुझे सपोर्ट क्यों किया उन्होंने। कुछ तो अच्छा ही नज़र आई होगी तभी तो मुझे सपोर्ट किया ना। अगर मैं आस्तीन की सांप होती तो मुझे क्यों सपोर्ट करते, ये बताओ। और मैम आप एक तरफ रहो या अंजलि जी की तरफ रहो तो क्रंचेस के सपोर्ट करो, या हमारी तरफ रहो तो हमें सपोर्ट करो। और आस्तीन के सांप आप मत बनो, आप मत बनो, आप किसी का भला नहीं कर रहे, आप सकुनी का काम कर रहे हो, दोनों तरफ से भड़काने का काम कर रहे हो, ठीक है। आप अपने आप अपने आप को देखो और ठंडे माइंड से सोचो कि आप क्या कर रहे हो, आपका रोल क्या है, या आग लगाना आपका रोल है, हैं? और मुझे तो आप डिस्टर्ब नहीं कर सकते। अगर आप सोचो मैं मुझे इस तरह के कमेंट्स दे के डिस्टर्ब करोगे तो मैं ऐसे डिस्टर्ब नहीं होती हूँ, ठीक है। तो मेरी लाइफ का जो रिमोट है ना वो आपके हाथ में नहीं है, ठीक है। और मैं, मैं ये काम कर रही हूँ, clay क्रंच Awareness का काम कर रही हूँ, करती रहूँगी जब तक मेरा मन होगा, जब तक मेरा दिल होगा। तो आपको मिल गया होगा और ठीक है, अंजलि यूट्यूब से उसका चैनल फिर से मिल गया, तो इसमें कौन सी खुशी की बात है बताओ। एक बार तो टर्मिनेट हो ही चुका था ना, तो हम लोगों की ताकत भी तो देख चुकी ना आप, देख चुकी ना, टर्मिनेट हो गया ना। और टर्मिनेट अच्छा हुआ हो गया, और वो बैक कर गई है। और अंजलि जी आपने लिखा कम बैक, कम बैक हो भी गई है, तो क्या कर रही है, कोई अच्छा काम नहीं कर रही है, फिर भी मिट्टी ही चबा रही है। पहले दो चैनल में चबाती थी, अब बहुत सारे चैनल में चबा रही है। तो उसने अपनी हकीकत हमें दिखा दी ना कि वो मिट्टी ही खाएगी और मिट्टी ही रहेगी। वो घर में दो दो बेटियां हैं उसके, हैं, घर में दो दो बेटियां हैं। और आजकल का माहौल ऐसा है कि आजकल पेरेंट्स कितनी भी गाली बकते हो लेकिन वो अपने बच्चों के सामने गाली नहीं बकेंगे, क्योंकि बच्चों पर बुरा असर होगा। और आजकल तो आ, कुछ लोग बच्चों को तू करके भी बात नहीं कर सकते, बच्चों से आप करके बात करते हैं कि बड़ा होके ये भी आप ही सीखेगा, इसकी हैबिट बन जाएगी। और ये क्रंचेस क्या हैबिट बना रहे अपने बच्चों की? क्या इनके बच्चों को नहीं पता कि इनके घर में कितनी सारी मिट्टी रखी है, और इनको नहीं पता कि मेरी मम्मी क्या करती है, क्या वीडियो बनाती है?
अगर सपोज अंजलि को अगर सिल्वर बटन वाईटी की तरफ से मिल भी गया, अगर वो उन्होंने अपनी वॉल पे लगा भी दिया, तो कोई उनके बच्चों से पूछेगा यार तेरी मम्मी के पास ये है, तो बोलेगी हाँ मेरी मम्मी, तेरी मम्मी ऐसा क्या करती है यार, तुम्हारे घर में क्या वीडियो बनाती है? हाँ मेरी मम्मी मिट्टी खाने की वीडियो बनाती है, मेरे घर में बहुत सारी मिट्टी है, मेरी मम्मी खाती है और वीडियो बनाती है, और देखो मेरी मम्मी मिट्टी खा के कितनी आगे निकल गई, तभी तो मेरी मम्मी को मिला है। यही तो बोलेंगे बच्चे, जो देखते हैं वो बोलते हैं, और वो भी बेटियां हैं, बेटियां। और बोलते हैं कि माँ बाप के गलत असर ना बच्चों में ज़रूर पड़ते हैं। जब लेडी प्रेग्नेंट होती है तो डॉक्टर्स को बोलते हैं कि आप धार्मिक बुक्स पढ़ो, धार्मिक चीज़ें सुनो, टीवी में भजन सुनो, ये सुनो, ये सब बोलते हैं, क्योंकि बच्चे पर असर पड़ता है। माँ जैसे संगत में रहेगी उस संगत का असर बच्चे में पड़ता है, जबकि वो बच्चा पेट में है, बाहर नहीं निकला। तब डॉक्टर भी बोलते हैं, और हमारे जो बड़े हैं, हमारे से बड़े जो दादी नानी, वो भी ये बात बोलती हैं कि बेटे अच्छी अच्छी ज्ञान की बुक्स पढ़ना ये। और यहाँ तो बच्चे घर में ही बैठे हैं, वो तो सरेआम अपनी आंखों से देख रहे हैं कि मेरी माँ क्या कर रही है, तो बताओ क्या असर पड़ेगा। तो मैडम माँ बनने के बाद ना बहुत चीज़ें त्यागनी पड़ती हैं, बहुत चीज़ें सोच समझ के चलना पड़ता है, घर ऐसे नहीं बसता है, ठीक है। और जो लेडीज़ होती है वो घर की लक्ष्मी होती है। ये कौन सी लक्ष्मी है बताओ ना, क्या लक्ष्मी है? एक लक्ष्मी पैसे पाने के लिए मिट्टी खा के कितने घर की लड़कियों को बर्बाद कर रही है। और मैं कहती हूँ ऐसी क्या मुसीबत हो गई, पैसे तो तुम्हारे भगवान ने हाथ पैर सही दिए हैं ना, हस्बैंड भी है, सब कुछ है, उसके बावजूद भी यही काम मिला तुम लोगों को। सोचो, कोई सिंगल मदर तो है नहीं, या कोई अपाहिज भी नहीं है। तो आप मेरे से क्वेश्चन करें तो मैं ये बोलूंगी कि बंदर क्या जाने अदरक का सवाल। अब आप समझ गए ना, आपका जवाब मिल चुका होगा, जो मुझे लगा मैंने आपको जवाब दे दिया, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन मैं पढ़ती हूँ, नेक्स्ट क्वेश्चन और है किसी का तो मैं उनको भी बता देती हूँ ज़रा।